नमस्कार, कर्नल अजय CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। दोस्तों, आज 19 मई सन 2023 शुक्रवार। दोस्तों, आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे मसाला मार्केट की प्रमुख खबरें, भाव। इसमें काली मिर्च, सौंठ, हल्दी, लाल मिर्च, काली मिर्च, मेथी, जीरा, धनिया, मखाना, ये सारी जानकारी होगी। लाल मिर्च के ऊपर पूरा एपिसोड देखिएगा, लाल मिर्च के ऊपर विशेष अपडेट इस आ, शो में देखने को मिलेगा। सबसे पहले खबर निकल के आ रही है चिकमंगलूर कर्नाटक से काली मिर्च के बारे में। फार्मर्स नेचुरल बल्क क्वांटिटी के जो नीलामी हुई है उसने पाँच सौ पाँच रुपये के भाव काली मिर्च के खुले हैं। सौंठ के अंदर जो ड्राई जिंजर है वहाँ पे सागर क्वालिटी अवेलेबल है तीस किलो पैकिंग के अंदर। और हल्दी के अंदर ऑर्गेनिक हल्दी के टर्मरिक के भाव भी निकल के आ रहे हैं। जहाँ तक ग्वालियर से काली मिर्च की बात कर रही है वहाँ पे 535 से 540 रुपये, यहाँ 10 रुपये की बढ़त है। कोचीन के अंदर 500 से 510, यहाँ भी 5 रुपये की बढ़त है। और सागर कर्नाटक में चार सौ पिचासी से चार सौ पचानवे के भाव हैं। सौंठ के भाव कोचीन से 300 से 350, यहाँ 50 रुपये की बढ़त निकल रही आ रही है। और कर्नाटक सागर से 275 से 320 रुपये की में इसमें 40 की बढ़त है। जहाँ तक आ, मेथी की बात कर रहे हैं कि मेथी की 20 किलो की भाव का राजकोट के अंदर 1230 से 1280 रुपये है। सुपर क्वालिटी के 1300 से 1310 और सेमी किराना 1310 से 1350। ये है मेथी के भाव। राजकोट के अंदर यदि हम बात करें गुजरात में जीरे के भाव उनतालीस सौ उनतालीस हज़ार से तियालीस हज़ार, गोडल के अंदर जीरे के भाव उनतालीस हज़ार से तियालीस हज़ार, जूनागढ़ के अंदर चालीस से तियालीस हज़ार। अब मखाने के ऊपर बात कर लेते हैं। मखाने के अंदर मधुबनी दरभंगा से खबर निकल के आ रही है कि तीन सूता एक सौ पचास रुपये, चार सूत दो सौ पिचासी, पाँच सूत चार सौ बीस और पाँच से छः सूत पंद्रह के भाव हैं और छः छः से सात सूत के छः सौ दस रुपये के भाव हैं। और सॉर्टेड जो है वो हैंडपिक जो है वो छः सौ अस्सी रुपये के भाव है। और राजस्थान रामगंज से धनिया की खबर निकल के आ रही है, भाव है गोंडल के बीस हज़ार, जूनागढ़ के तीन हज़ार पाँच सौ, राजकोट के चार हज़ार और जैतपुर के पंद्रह सौ के भाव नज़र आ रहे हैं। ऑक्शन जो हुआ है वो बीस किलो का एक सौ बारह सौ से चौदह सौ रुपये के बीच में हुआ है धनिया। दोस्तों, राजस्थान के जोधपुर से खबर निकल के आ रही है, जीरे के भाव सात हज़ार आठ सौ से आठ हज़ार छः सौ रुपये के प्रति बीस किलो के बताया जा रहा है और धनिया वहाँ पे ग्यारह सौ अस्सी से पंद्रह सौ साठ रुपये बताया जा रहा है। जोधपुर के अंदर मगज तरबूज एक्स फैक्ट्री के भाव सात सेवन स्टार सूडान सात सौ पंद्रह, फाइव स्टार इंडियन के छः सौ अस्सी के भाव हैं। तो दोस्तों साथ साथ में ऊंझा जीरे की भी की भी बात कर लेते हैं। ऊंझा के अंदर जीरे के भाव हल्का अड़तीस हज़ार पाँच सौ से उनतालीस हज़ार, मीडियम क्वालिटी उनतालीस हज़ार से पाँच सौ से चालीस हज़ार, बेस्ट क्वालिटी बयालीस हज़ार से तियालीस हज़ार पाँच सौ और इस सब बोल के भाव उन्नीस हज़ार से तेईस हज़ार के भाव हैं। सौंफ के अंदर नॉर्मल क्वालिटी पंद्रह हज़ार पाँच सौ से सोलह हज़ार, मीडियम सोलह हज़ार से अठारह हज़ार, बेस्ट क्वालिटी अठारह हज़ार से बीस हज़ार के भाव हैं। अजवाइन में खबर निकल के आ रही है कि बारह हज़ार से तेरह हज़ार पाँच सौ मीडियम, बेस्ट तेरह हज़ार पाँच सौ से सोलह हज़ार, सुपर ग्रीन अजवाइन पंद्रह हज़ार पाँच सौ से सत्रह हज़ार के भाव बता रह सकते हैं। एक्स्ट्रा सुपर ग्रीन बोल्ड सत्रह हज़ार से अठारह हज़ार के भाव हैं। तो दोस्तों ये थे मसाला बाजार के आज के भाव। अब लाल मिर्च पे जानिए पूरी जानकारी। दोस्तों अब खबर लाल मिर्च के बारे में। कुछ सूत्रों की माने तो साल 2022-23 में भारत में लाल मिर्च की पैदावार में ज़बरदस्त उछाल देखने को मिल रहा है। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक में जिसमें लाल मिर्च का सबसे ज़्यादा उत्पादन मान होता है, इस साल ब्लैक थ्रिप्स नाम की बीमारी पर नियंत्रण के बाद लाल मिर्च की पैदावार में शानदार बढ़त दर्ज हो रही है। और कुछ सूत्र तो ये भी कह रहे हैं कि ये 20 से 30 प्रतिशत तक बढ़ने की संभावना बन रही है। तीनों राज्य यानी कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में में स्टॉक काफ़ी है और all India chilli export association से भी के, के भी कोई जानकारी के अनुसार इस वर्ष अनुमानित क्रॉप का साइज जो है वो लगभग दो दशमलव सात करोड़ बोरी हो सकता है, एक बोरी 40 किलो की माने तो। और, और यही पिछले वर्ष लगभग दो करोड़ बोरी का था, तो यानी लगभग 70 लाख बोरी का अधिक स्टॉक इस बार हो सकता है। और इसमें ब्लैक थ्रिप्स के वजह से जो, जो बीमारी थी उसके ऊपर भी एक समस्या का निदान हो गया है, इससे इसकी फसल बढ़त है। दोस्तों गुंटूर स्थित में के अंदर भी सबसे बड़ा जो मार्केट यार्ड है वो पिछले सप्ताह में एक महीने के लिए बंद किया गया है, क्योंकि गर्मियों की, की छुट्टियों की वजह से। इस बीच मार्च के महीने में कीमतों में जो लगभग 20% की गिरावट आई थी, जहां कीमत दो, दो सौ साठ से दो सौ अस्सी रुपये प्रति किलो थी, वही क्वालिटी के आधार पर ये कम होकर एक सौ अस्सी से दो सौ चालीस रुपये प्रति किलो के स्तर पर गिर गई थी। दोस्तों आपको याद होगा हमने आपको सबसे पहले तेजी की बात कही थी, उसके बाद लाल मिर्च में लगातार गिरावट की बात कही थी, जो कि अक्षर सत्य साबित हुई। दोस्तों अब लाल मिर्च के अंदर अब एक निर्णायक मोड़ आने वाला है, क्या ये तेजी का होगा या मंदी का? दोस्तों आपको याद होगा लाल मिर्च में हमने आपको तेजी और मंदी दोनों की सटीक जानकारियां दी थी। अब जून का महीना लाल मिर्च में एक निर्णायक होगा, क्या ये तेजी का होगा या मंदी का? गौरतलब है कि जब लाल मिर्च की फसल का समय था उस वक्त सब लोग लाल मिर्च में कमजोरी की बात कर रहे थे, शानदार फसल थी। सिर्फ पूरे हिंदुस्तान में हमारा ही चैनल आपको तेजी की बात कर रहा था कि लाल मिर्च में अब आ सकती है तेजी, और वो जो शानदार तेजी, एक तरफा तूफानी तेजी लाल मिर्च ने दिखाई, उस वो आप इस पे गवाह हैं। और उसके बाद फिर जब ऊंचे स्तर पर हमने आपको लाल मिर्च बेचने की सलाह दी थी कि अब गिरावट आ सकती है, और उसके बाद में लाल मिर्च के धाम धाम से नीचे गिरे थे। अब अगला महीना लाल मिर्च के लिए निर्णायक साबित होगा, क्या वो तेजी का होगा या फिर मंदी का? विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क करें। सिर्फ स्टॉकिस्ट, मसाला उद्योग और बड़े व्यापारी ही संपर्क करें विशेष रिपोर्ट के लिए। All the very best, good luck, happy trading.